B.C. 5 seconds आज आपको उश्मागती की आगे continue कर रहें इसमें बता रहें उश्मागती की प्रक्रम जब तन्तर एक अवस्ता से दूसरी अवस्ता में परिवर्थित होता है इसे हम कहते हैं उश्मागती की प्रक्रम यह चार पाच प्रकार के होते हैं पहला समदाबी प्रक्रम इस्थिर दाप पर किया जाने वाला प्रक्रम समदाबी प्रक्रम कहलाता है सेकंड सम आइतनिक प्रक्रम इस्थिर आइतन पर किया जाने वाला प्रक्रम सम आइतनिक प्रक्रम कहलाता है तीसरा समतापी प्रक्रम आईसो थर्मल प्रोसेस इस्थिरताप पर किया जाने वाला प्रक्रम समतापी प्रक्रम कहलाता है रुदोश्म प्रक्रम वे प्रक्रम जिसमें तंत्र अपनी परिपाश्विक से ना तो उश्मा ले सके और ना दे सके रुदोश्म प्रक्रम कहलाता है अता उश्मा इसमें constant होती है परंतु यदि इसमें ताप का परिवर्तन संबग है यदि कोई रसाइने कभी किरिया एक्जो थर्मेक है उश्मा शेपी है तो तंत्र का ताप बढ़ जाएगा और यदि कोई प्रक्रिया एंडो थर्मेक है तो उश्मा शोशी है तो तंत्र का ताप कम हो जाएगा परन्तु उश्मा का तंत्र और अपने परिपाश्विक से कोई भी बिनिमें नहीं होता उन्हें कहते हैं प्रुदोश्म प्रक्रम पांचमा इसमें चक्रिय प्रक्रम यदि कोई तंत्र परिवर्तनों की शेडियों में से गुजरता हुआ बापस अपनी प्रालंबिक मूल अवस्ता में आ जाए तो वह प्रक्रम चक्रिय प्रक्रम कहलाता है अब आपको बता रहे हैं उश्मा गतिकी का प्रत्थम नियम उश्मा गतिकी का प्रथम नियम उज्जा संदक्षन के नियम का कथन मात्रे अर्थार्थ उज्जा को ना तो उत्पन किया जा सकता है और ना ही उसे नश्ट किया जा सकता है अपितु उसको एक रूप से दूसरे रूप में रुपांतरत किया जा सकता है अता ब्रह्माण्ड की समत ऊर्जा नियत है यह कथन है ईश्मा गती के प्रथमनियम का गणितियगू यदि किसी तंथ्र की प्रारंबिक आंत्रिक ऊर्जा E1 है तंथ्र उश्मा की Q मात्राव शोशित करता है अता आंत्रिक ऊर्जा में ब्रध्ति E1 उसकी थी plus Q यदि तंतर द्वारा W कारे किया गया तंतर द्वारा कारे किया गया तो E2 आंतरे कूर्जा अंतिम स्थिती में बराबर होगी E1 plus Q minus W अता delta E is equal to E2 minus E1 और delta E is equal to E1 plus Q minus W minus E1 तो इसको clear करें तो delta E is equal to Q minus W यह उश्मा गति के प्रतम नियम का गणितिय सरूप है अता आंतरे कूर्जा में परिवत्तन अफ्शोशित उश्मा माइनस तंतर द्वारा किया गया कारे आंतरे कूर्जा अवस्था फलन है अता यह किसी भी तंतर की प्रारंबिक तथा अंतिम अवस्था पर निर्भर करता है इसलिए इसमें delta E E2 minus E1 तो E1 प्रारंबिक अवस्था है E2 उसकी अंतिम अवस्था है परन्तु Q तथा W अवस्था फलन नहीं है यह प्रक्रम के पत्पर निर्भर करते है अब आपको बता रहे कारे उश्मा गति की में तंतर हमेशा ही किसी वाहे बल के विप्रीत कारे करता है कारे दो गुडांग को तीवता गुडांग तता धारिता गुडांग के गुडांग के बराबर होता है तीवता गुडांग किसे कहते है परिवर्तन के विरुद प्रतिरोद का माप तीवता गुडांग कहलाता है और धारिता गुडांग किसे कहते है परतिरोद या बल को पराजित करने की सीमा इसको हम धारिता गुणां कहते हैं जैसे यांत्रिक कारे तो यांत्रिक कारे होता है बल इंटू दूरी तो बल जो है वो तो तीवता गुणां के और दूरी जो है वो है धारिता गुणां बल को हम न्यूटर में नापते हैं और धूरी को हम मीटर में नापते हैं तो यहां तरिक काड़े की यूनिट होती है न्यूटर इंटू मीटर वैदूत काड़ें तो वैदूत काड़ें विभांतर इंटू आवेश कूलम में नापते हैं आवेश को विभानतर होता है वोल्ट और आवेश किसके बराबर होता है I into T मतलब विद्धुधारा की मात्रा into time in seconds तीसला कार रहे हैं गुरुत्वी अकार है तो गुरुत्वी अकार होता है गुरुत्व बल जो कि किलोग्राम into meter second minus one होता है और उचाई height M जो meter में नापते हैं तीसरा होता है गैस के लिए यूज किया जाता है प्रसार कार रहे तो प्रसार में होता है pressure into volume जैसा आप जानते हो तो दाप को हम pascal नमर नापते हैं और आयतन में परिवर्तन को हम centimeter cube या meter cube में नापते हैं तो यह चार प्रकार के कार रहे हैं तो एक तीवता गुणांक दूसरा धारिता गुणांक के गुणन फल को हम कार रहे कहते हैं और अब आपको पढ़ाएंगे गैस का प्रसार कार रहे थैंक्यू